नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने इस YouTube channel में। कब कितना कैसे में आज हम बात करने वाले हैं chlorhexidine mouthwash के बारे में। ये एक antiseptic and anti plaque mouthwash है। इसमें है 0.2% weight by volume chlorhexidine. सबसे पहले हम आपको इसके फ़ायदे के बारे में बता देते हैं। mouthwash मुंह से आने वाले दुर्गंध को यानी कि बैड ब्रीथ को रोकता है, इन्फेक्शन से बचाता है, ये जर्म्स और बैक्टीरिया को ख़त्म करता है, प्लाक को दांतों पर जमने नहीं देता, जिंजिवाइटिस को प्रिवेंट करता है। अब हम जान लेते हैं एंटीसेप्टिक mouthwash का प्रयोग हमें कब करना चाहिए। इसका प्रयोग आमतौर पर मसूड़ों से जुड़ी समस्याओं के लिए किया जाता है, जैसे मसूड़ों से खून आना, मुंह से बदबू आना, मसूड़ों में सूजन होना। अब हम जान लेते हैं कि हमें mouthwash कितना और कैसे इस्तेमाल करना चाहिए। mouthwash ब्रश का अल्टरनेटिव नहीं है, ब्रश करना बहुत ज़रूरी है। सबसे पहले आप ब्रश करें, फिर फ्लॉसिंग, उसके बाद आप mouthwash इस्तेमाल कर सकते हैं। mouthwash आपको एक दिन में दो बार इस्तेमाल करना है। 10 एम एल mouthwash को आपको 10 एम एल प्लेन पानी के साथ मिक्स करना है। फिर आपको ये माउथ में लेके 30 टू 35 सेकेंड के लिए अच्छे से ऑल ओवर माउथ में रोटेट करना है, फिर थूक देना है। इसको निगलना नहीं है, यानी कि स्वॉलो नहीं करना है। mouthwash करने के आधे घंटे तक आपको कुछ भी खाना पीना नहीं चाहिए, तभी ये अच्छे से काम करेगा। इसके कुछ साइड इफ़ेक्ट भी होते हैं, जैसे कि ज़्यादा लंबे समय तक mouthwash इस्तेमाल करने से दांतों पर स्टेनिंग हो जाता है, धब्बा पड़ जाता है, खाने का स्वाद भी कम लगने लगता है, ड्राई माउथ यानी कि मुंह सूखा सूखा सा लगेगा। ये कुछ प्रॉब्लम है जो कि ज़्यादा mouthwash इस्तेमाल करने से हो सकता है, इसलिए एंटीसेप्टिक mouthwash का इस्तेमाल आप अपने डेंटिस्ट की सलाह पर ही करें। अगर मुंह में कोई इन्फेक्शन हुआ है तभी इसका इस्तेमाल करना चाहिए। अगर आपको ये वीडियो थोड़ा सा भी इन्फॉर्मेटिव लगा तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें ऐसे और भी वीडियोस देखने के लिए। इस वीडियो को लाइक करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Take care, bye bye.